दस ज़रा हटके business ideas जो करके मोटी इनकम कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपको दस ऐसे हटके बिज़नेस के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में आपने या तो सुना होगा और सोचा होगा करने के बारे में, या फिर आपने सुना ही नहीं होगा तो सोचना तो दूर की बात है। तो जो बिजनेसेस के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको बहुत ज़्यादा लाभ पहुँचा सकता है, बहुत ज़्यादा आपको अच्छा इनकम दे सकता है अगर आप उनमें से किसी एक को भी स्टार्ट करते हैं तो। तो वो बिजनेसेस जो हैं वो कौन से हैं और क्या-क्या है, इसके बारे में वीडियो में आगे हम जानेंगे। पर आपको बता दूँ कि उनमें से कुछ बिज़नेस ऐसे हैं जो ज़ीरो इन्वेस्टमेंट वाले हैं, कुछ कम इन्वेस्टमेंट वाले हैं और कुछ जो हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वाले हैं। तो चलिए जान लेते हैं उनके बारे में। तो पहला है लेबर कॉन्ट्रैक्टर का बिज़नेस। अब ये काम जो है आप शुरू में ज़ीरो इन्वेस्टमेंट में भी स्टार्ट कर सकते हैं और अगर बड़े लेवल पर स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिर थोड़ा सा आपको अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ सकता है। दोस्तों, शहरों में ये काम जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा चलता है, गांव में भी चलता है, क्योंकि लेबर की जो ज़रूरत है वो शहर हो या फिर गांव हो, कहीं भी ज़रूरत तो पड़ती ही है। और फैक्ट्रीज़ हो गई, कंपनीज़ हो गई या नॉर्मल लोगों को जब लेबर की ज़रूरत पड़ती है तो इन सभी जगहों पर अगर आप लेबर सप्लाई का काम करते हैं, लेबर सप्लाई करते हैं, फिर चाहे वो कोई हेल्पर हो, प्लम्बर हो, इलेक्ट्रिशियन हो, मिस्त्री हो, कारपेंटर हो, नॉर्मल कोई भी लेबर हो, तो उसके बदले में आपको जो है कमीशन मिलता है। आप चाहे किसी कंपनी में लेबर प्रोवाइड कर रहे हैं, किसी फैक्ट्री में लेबर प्रोवाइड कर रहे हैं, किसी प्राइवेट काम में नॉर्म आम लोगों को जिनको लेबर की ज़रूरत है उनको लेबर प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसको भी लेबर प्रोवाइड कर रहे हैं, बदले में आपको कमीशन मिलता है और वो कमीशन आपको वही पार्टी देता है जिसको आप लेबर सप्लाई कर रहे हैं। आपको लेबर से कोई कमीशन नहीं लेना होता है, आपको उस पार्टी से लेना होता है जो आपसे लेबर ले रहा है। तो इसमें पूरी डिटेल में इस वक्त नहीं जाता हूँ, बस आपको छोटा सा कॉन्सेप्ट मैंने समझा दिया कि ये क्या होता है, कैसे काम करता है, क्या होता है सारा कुछ। तो इस तरह से लेबर कॉन्ट्रैक्टर बनकर भी आप जो है अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं अपने लिए। फिर धीरे-धीरे जब आपका ये बिज़नेस जो है, ये काम जो है बढ़ जाए तो फिर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और इसे अच्छा खासा बड़े लेवल पे ले जा सकते हैं। साथ ही इस काम को आप ऑनलाइन भी ले जा सकते हैं। इस तरह से आप कर सकते हैं। दूसरा जो है वो है मैराथन एग्ज़ाम का बिज़नेस। अब ये क्या होता है, पहले तो ये जान लीजिए कि ये का क्या होता है, फिर इसकी कमाई कितनी हो सकती है, ये इसके बारे में बताएंगे। तो देखिए, मैराथन एग्ज़ाम बिज़नेस जो होता है इसमें ये होता है कि स्कूल के स्टूडेंट्स जो होते हैं उनका मैराथन एग्ज़ाम कराने का जो काम होता है, जैसे कि GK marathon exam, math marathon exam, English marathon exam, इस तरह से। तो ये जो एग्ज़ाम आप करवाते हैं इसको ही मैराथन एग्ज़ाम का काम कहते हैं। अब एक एक एग्ज़ाम में आप तीन से चार लाख इजीली कमा सकते हैं। आपको करना क्या होता है कि अपने एरिया के, अपने शहर के, अपने गांव के, जहां भी आप इसको स्टार्ट करना चाहते हो वहां के तीस स्कूल को टारगेट कीजिए। एक स्कूल से सौ स्टूडेंट आपको इजीली मिल जाते हैं। और वो क्यों मिल जाते हैं, क्योंकि आप जो है प्राइजेस वगैरह रखते हैं, जैसे कि फर्स्ट प्राइज़ हो गया इक्यावन हज़ार, सेकंड प्राइज़ हो गया इक्कीस हज़ार, थर्ड प्राइज़ हो गया ग्यारह हज़ार, इस तरह से कई कैटेगरी रखते हैं प्राइजेस के।
तो उसके लिए साथ ही अपने बच्चों के स्किल्स जो हैं वो डेवलप कराने के लिए गार्जियन भी इसमें बच्चों का भाग लेने के लिए जो है गार्जियन भी जो है अनुमति देते हैं। बच्चे खुद भी इसीलिए इंटरेस्ट दिखाते हैं क्योंकि उनको भी ये लगता है कि भाई इस एग्ज़ाम में अगर हमने हिस्सा लिया तो हमें पता चलेगा कि हमारा आईक्यू लेवल क्या है, हमारा स्किल के हिसाब से हमारा टैलेंट क्या है क्या है, सारा कुछ उनको पता चलता है कि इस हिसाब से जो है गार्जियन, स्टूडेंट सब जो हैं इस मैराथन एग्ज़ाम में मतलब हिस्सा लेने के लिए बहुत एक्साइटेड रहते हैं। तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती। तो तीस स्कूल को टारगेट कीजिए। तो अगर सौ स्टूडेंट एक स्कूल से होता है तो तीन तीन हज़ार स्टूडेंट आपके हो गए तीस स्कूल के। इस हिसाब से जो है आपका अगर दो सौ रुपया भी आपने एक स्टूडेंट से लिया इस एग्ज़ाम में हिस्सा लेने के लिए तो छः लाख रुपए आपके बन जाते हैं। तो इस तरह से आपके फिर कुछ खर्चे भी आपके होते हैं, जैसे क्वेश्चन पेपर, उसके बाद आंसर शीट, फिर और भी कई चीज़ें हैं। फिर जो एग्ज़ाम जहाँ पे एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम हॉल, तो जो पेपर चेक करेगा उसका खर्चा, इस तमाम खर्चे मिलाकर भी अगर देखें तो आपका जो है उन सब में जोड़ जाड़ कर देखें तो तीन चार लाख रुपए में इजीली आपका हो जाता है। तो फिर भी आपको अच्छा खासा पैसा देखने को एक एग्ज़ाम से मिल जाता है। पूरी डिटेल में मैंने इसमें वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो ये हो गया दूसरा जिसके ज़रिए जो है आप अच्छी इनकम कर सकते हैं, और वो भी सिर्फ एक एग्ज़ाम आपको करवाना होता है महीने दो महीने में, और आप जो है अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तीसरा जो है वो है मेला या फिर प्रदर्शनी ऑर्गेनाइज़र का बिज़नेस करके आप अच्छा खासा पैसा कैसे कमा सकते हैं, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो वो ये होता यह है कि इसमें ऑर्गेनाइज़र जो होता है, जो मेले ऑर्गेनाइज़ करता है, प्रदर्शनी ऑर्गेनाइज़ करता है, उसको अच्छा खासा इनकम देखने को मिलता है, क्योंकि मेले के जो टिकट के पैसे होते हैं या फिर जो दुकान वगैरह जो लगता है, जो झूले वाले जो लगते हैं, इन सबसे जो डेली बेसिस पे जो पैसा इनकम होता है ऑर्गेनाइज़र का, वो अच्छा खासा हो जाता है। तो इसीलिए इसमें भी बहुत अच्छा खासा इनकम देखने को मिल जाता है। आप नहीं भी तो अगर एक महीना कोई मेला चलता है तो नहीं भी तो कम कम में भी अगर देखें तो पाँच से छः लाख, छः से सात लाख, आठ लाख तक इजीली इनकम आपकी हो जाती है। तो अगला जो है वो है डिजिटल एलईडी होर्डिंग का बिज़नेस। अब इसके लिए देखा जाए तो पहले आपको एलईडी स्क्रीन खरीदनी होती है और फिर उसके बाद ऐसा एरिया सिलेक्ट करना होता है जहाँ पर आप जो है होर्डिंग्स लगाएंगे। और अगर वो होर्डिंग्स जहाँ पे आप लगाना चाह रहे हैं वो प्राइवेट है या फिर गवर्नमेंट का है, जिसका भी है, उसके साथ आपको जो है अग्रीमेंट करके उसको उसके महीने के हिसाब से रेंट देना होता है और आपका वहाँ पे होर्डिंग लग जाता है और उस हिसाब से आपका काम शुरू हो जाता है। आपको जिस तरह से कस्टमर मिलते जाते हैं उनका ऐड उन होर्डिंग्स में आपको लगाना होता है।
और आपकी कमाई शुरू हो जाती है। अगला जो है वो है ट्यूशन एजेंसी का बिज़नेस। अब ये ट्यूशन एजेंसी मैंने बोला है तो इसमें आपको खुद को कुछ पढ़ाना नहीं है, आपको बस एक ट्यूशन एजेंसी स्टार्ट करना है जिसमें टीचर भी और स्टूडेंट भी आपसे कांटेक्ट करेंगे। जिनको पढ़ना है वो कांटेक्ट करेंगे, जिनको पढ़ाना है वो भी कांटेक्ट करेंगे। आप बीच में मीडिएटर का काम करेंगे, दोनों को मिलाएंगे, बदले में दोनों से आपको जो है, दोनों में से किसी एक से आपको कमीशन लेना होता है और ज़्यादातर किसी से अगर लेना होता है तो वो है टीचर से, क्योंकि स्टूडेंट से आपको नहीं लेना होता है। स्टूडेंट आपसे कांटेक्ट करता है किसी भी सब्जेक्ट के बारे में या ऑल सब्जेक्ट के बारे में ट्यूशन लेने के मामले में, तो आपको उससे रिलेटेड टीचर के साथ उसको आपको मिलवाना होता है, उससे आपको उसका टीचिंग का सारा बात बात करा देना होता है और बदले में उस टीचर से आपको कमीशन ले लेना होता है। जो भी एक महीने का फ़ीस होता है उस स्टूडेंट का, वो आपको ले लेना होता है उस टीचर से। तो इस तरह से ट्यूशन एजेंसी का काम जो है वो चलता है। अगला जो है वो है ऑनलाइन रीसेलिंग का बिज़नेस। अब ये तो सभी जानते हैं कि ऑनलाइन रीसेलिंग का बिज़नेस होता क्या है, फिर भी बता दूं कि ऑनलाइन आपको सेलर अकाउंट बनाना होता है और फिर जो भी प्रोडक्ट है वो पहले से मौजूद है उस प्रोडक्ट को आगे आपको रीसेल करना होता है और बदले में आपकी इनकम होती है। तो बस यही जो है आपका ऑनलाइन रीसेलिंग का काम होता है। अगला जो है वो है वाटर पार्क का बिज़नेस। अब वाटर पार्क का बिज़नेस जो है ये थोड़ा सा खर्चीला, बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट वाला बिज़नेस होता है, तो ये सभी के लिए तो संभव होगा नहीं, लेकिन फिर भी जिनके पास बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे पैसे हैं इन्वेस्ट करने के लिए वो कर ही सकते हैं। तो इसके बारे में ज़्यादा ना बोल के आगे बढ़ जाते हैं और जानते हैं कि अगला क्या है। तो अगला जो है वो है टी पाउडर का बिज़नेस। तो टी पाउडर का बिज़नेस जो है वो आपको इस तरह से करना है कि पैकेट वाला नहीं बल्कि खुला वाला जो टी पाउडर बिकता है तो वो आपको बेचना होता है। और ये बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में भी मिलता है खुले में, और लोग इसीलिए खुला भी लेते हैं, बहुत अच्छा चलता है, बहुत अच्छा इनकम होता है। तो इसमें भी बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। बस आपको ये देखना होता है कि आप जो टी पाउडर बेच रहे हैं उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। अगला जो होता है, जो नौवें नंबर पे है, वो है इवेंट मैनेजमेंट का बिज़नेस। अब ये जो है इवेंट मैनेजमेंट का बिज़नेस, ये भी आप ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं। इसमें भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको करना ही नहीं होता है, लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। और लास्ट जो है दसवें नंबर पे, वो है ड्रॉप सर्विसिंग का बिज़नेस। अब ड्रॉप सर्विसिंग का बिज़नेस भी बहुत कमाल का बिज़नेस होता है। इसमें भी आपको एक रुपया लगाने की ज़रूरत नहीं होती और आपका अच्छा खासा बैठे बिठाए अच्छा खासा इनकम जो है वो शुरू हो जाता है।